सब्सक्राइब कीजिए वैदिक जोतिष चैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी सफल रिस्तो के यही वसूल है, वो सब भूलिय जो फिजूल है, छल में बेसक बल है, माफी आज भी हल है इंसान की चाहत है कि उड़ने को पर मिली और परिंदे सोसते हैं कि रहने को घर मिली लोट आया हूँ वापस घर की तरफ, हर रोज थका हारा, आज तक समझ नहीं आया कि जीने के लिए काम करता हूँ या काम करने के लिए जीता हूँ आज का पंचांग 15 मिलट से 4 बच कर 35 मिलट तक रहेगा आज का भी जीत महुरत अरधाद दिन का सबसे सुपसम में तो पहर 12 बच कर 13 मिलट से 12 बच कर 56 मिलट तक रहेगा आज चंद्रमा मीश राशी पर संचार करेगी और आज शूर्य धनू राशी पर रहेगे मकर राशी 11 चन्वरी 2,22 देन मंगलवार आज आवकास या रोमैंस के लिए समय निकाले नए विचारों या अध्यात्मिक लोगों की तरफ आकरशित हो सकते हैं अपने सूजबूज का प्रयोग करें किन्तु कार्णों को नजर अंदाश ना करें खास कर जब बात मौके का फायदा उठाने की आती है वे बुजूर के सायद दादा जी आपके दिमाग में शुखत विचार लाएंगे माता पिता का स्वास्त आज का, माता पिता का स्वास्त आजशिंता का विश्य हो सकता है अपने मामलों को स्वम सुलजाने की कुशिश करें घर ओपिस और प्रियर्जनों के बीच में संतूलन बनाया रखने के साथ अपना ही ध्यार रखें जितने वाले वो लोग नहीं होते जो कभी फेल नहीं हुए बलकि ये वो लोग होते हैं जो हारने के बाद भी दुबारा शुरुवात करते हैं आज किसी प्रभाशाली और वरिष्ट व्यक्ति के सानिध्य में बहतरीन जानकारी सीखने को मिलेगी इसे आपके अंदर नए उर्चा का संचार होगा दिन्शेरिया में भी परिवर्दन आएगा आप किसी भी परिस्तिती में संतूलन बना कर रखेंगी महत्व पूर्णा काम को पूरा किया जा सकता है काम आपके अपेक्चा के अनुशार आगे बढ़ने की वज़े से आपको समाधान मैसूस होगा जिस कारण की वज़े से आप अपना उष्षाख हो रहे थे उष्य शम्मंदित खुद में बदला लापाना शंभव है आप अपने उष्षाख को कायम रख कर खुद को प्रेरित करने की कोशिश करते रहे मैना तो लगन की वज़े से प्रगती प्राप्त हो शक्ती है साथ में पैसों के आवग भी बढ़ती हुई नजर आएगी पार्टनर के साथ अपने मनमर्जी के अनुशार बढ़ताओ करने की वज़े से रिलेशनशिप तूट सकता है अपचय और गैस से सम्मंधित अकलीब भी ओशक्ती है शवधानिया रिस्तेदार अत्वा घरिश वैक्ती से सम्मंधित कोई अप्रिय घटना घटने समन में कुछ उदासी रहेगी रुपए पैसे के मामलों में किसी पर भी आग बन कर विश्वास ना करे इस समय आवाद शाही के बचा घर पर ही रहना उचित है बात करते हैं लव लाइफ की प्यार में रशनात मकता आपके लव लाइफ को नई रोशनी प्रदान करेगी इसलिए अपनी कलपना के घोड़े दवड़ाएं और अपने रोमेंटिक सपनों को पूरा करें पेट सम्मंदि समझाएं अभी परशान कर सकती हैं इसलिए दिहार रखें वशायक संकट को अपने पार्टनर से सियर करें और उनसे राय लें अपने परवार और खास लोगों का दिहार रखें क्योंकि जीवन की सफलता इसी बात पर निर्भर करती हैं जीवन की इस भाग दोड़ में अपने पार्टनर को नजर अंदाश ना करें समय समय पर अपने प्यार का इज़ार करते रहें और इसके लिए रात के समय में सितारों को देखकर भविशे के सबने संजोने से बहतर क्या होगा बात करते हैं करियर की यह समय आनन अराम और विलाशेलता बरे जीवन को त्याक कर रशनातमा काम करने का है अतरिक्त आयके नए और शरू को पा सकते हैं याद रखे जीवन में सफलता पाने के लिए कभी कभी कुट नीती का सहारा लेना भी आवश्यक है अच्छा आपके काम में कुछ अईस पश्टता हो शक्ती है महत्वपूर्ण पर योश्नाओं या मेटिंग्स के लिए यादिन अच्छा नहीं है नए बिजनेस से पहले इस्थाई, बचार और प्रतिस परदियों और कीमतों के बारे में अच्छे से सोत कर लें पुराने मित्रों याद जान पहचान वालों से फिर से संपर्क करें और कारे कुछ सल्टा को बढ़ानी के लिए अपने कोशल को पॉलिश करें बात करते हैं शीहत की, खासे जुकां वाइरल आदी जैसी परशानी रहेगी यासे मैं अपने स्वास्ते के प्रती जादा ध्यान देने का है, लापरवाही बिल्कुल ना बढ़ते हैं, आज जब फन्मान भगवान जी के समक्षिर, शर्षों के तेल से दीपक जलाएं शुब रहेगा जीवन में हमेशा सकरात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें, आपका दिन शुब हूँ